अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूँ सामिया और आप सबका तहे दिल से वेलकम करती हूँ Samiah Ki Duniya में। और आज आप लोग सोच रहे होंगे ये क्या बन कर रहा है, तो मैं आप लोगों को बता दूँ मैं क़ोरमा बना रही हूँ आज। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर करी जाए और हो सकता है कि आप लोगों को पसंद आए। तो मैं आपको बता दूँ ये मैं अपने टिफ़िन के लिए आज बना रही हूँ और ये थ्री के जी चिकन का मैं क़ोरमा बना रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने क्या करा है कि हाफ़ लीटर के करीब मैंने जो है इसमें ऑयल लिया है और इसमें मैंने पूरे वन के जी मैंने ये अनियंस डाली हैं, इसमें बारीक बारीक काट कर मैंने इसमें डाल दी हैं। और अब इनको मैं जो है गोल्डन करूँगी, गोल्डन करूँगी बिल्कुल क़ोरमे के लिए। तो आप लोग देखते रहिए और ये मैं बनाती रहूँगी और आप लोगों से बातें करती रहूँगी। तो मुझको ये जो है टिफ़िन के लिए ज़्यादा मिक़दार में बनाना पड़ता है, तो इसलिए मैं एक्यूरेट आपको नहीं मेजरमेंट दे रही हूँ इसका। और वैसे इंशाल्लाह मैं वन के जी का बनाऊँगी और तब आपको एक्यूरेट दूँगी आपको मेजरमेंट। और अब ये देखिए मेरी जो अनियंस हैं ये काफ़ी अच्छी से गोल्डन हो गई हैं और अब मैं इनको निकालने लगी हूँ, क्योंकि इससे ज़्यादा मैं इनको रखूँगी तो ये जल जाएंगी। तो यही जो है ये बेस्ट है। ये जो जिस वक्त अब मैं निकाल रही हूँ ये बहुत अच्छे से गोल्डन कलर का हो गया है। और मैंने अभी सारी देखिए अनियंस निकाल ली हैं और वही ऑयल में मैं अब जो है चिकन डाल दूँगी। थ्री के जी चिकन है ये। और मैं अब इसमें सारा जो है चिकन मैंने खूब अच्छे से धो लिया था और अब मैं इसमें सारा ये थ्री के जी चिकन इसमें डाल दूँगी। और अब ये जो है इसमें सारा चिकन मैं डालने के बाद थोड़ा सा अब मैं इसको ऐसे ही ऑयल में फ्राई करूँगी। मुश्किल से एक मिनट मैं इसको जो है हल्का सा ऊपर नीचे चलाकर इसको फ्राई करूँगी। और उसके बाद जो है मैं देखिए अब इसके अंदर ये सारे गरम मसाले डाल रही हूँ और ये सारे गरम मसाले अब इसमें चले जाएंगे और अच्छे से ये भुन जाएगा। अब मैं इसको भूनती रहूँगी, एक मिनट ये हार्डली भूना जाएगा। और अब इसके बाद देखिए मैं इसके अंदर three tablespoon ginger and garlic का पेस्ट डालूँगी, क्योंकि ये थ्री के जी है तो टेबल स्पून थ्री ही जाएंगे इसमें। थ्री टेबल स्पून भर के मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और फिर उसके बाद अच्छे से इसको मैं भूनूंगी। आप लोगों को थोड़ी आज तकलीफ़ हो रही होगी देखने में, क्योंकि मैं एक हाथ से जो है मोबाइल अपना पकड़े हुए हूँ और एक हाथ से मैं जो है चला रही हूँ और ये भगोना भी बड़ा है तो मुझे भी थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, तो सॉरी। और आगे से इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि मैं अच्छे से बना पाऊँ। तो अब ये देखिए भुनने लगा है, तो अब मैं इसमें धनिया पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ और अब मैं ये डालकर इसको भूनूंगी, क्योंकि चिकन है तो इसमें स्मेल ना आए तो इसकी थोड़ी सी भुनाई अच्छे से करी जाएगी। और बहुत ज़्यादा भी नहीं करूँगी क्योंकि ये टूट ना जाए, इतनी जल्दी से ये गल जाता है।
देखिए अब ये भूनना शुरू हो गया है खूब अच्छे से और काफ़ी अच्छा लग रहा है भूनते हुए। और अब हम इसमें जो है दही डाल देंगे। अच्छा, मैंने अनियन वन के जी ली थी तो इसलिए मैं दही भी इसमें वन के जी ही डालूँगी। एक्चुअली इसमें जो है इतना ज़्यादा पड़ता नहीं है, एक किलो में ढाई सौ ग्राम का ही होता है मेजरमेंट, बट मुझे ना ग्रेवी ज़्यादा चाहिए होती है, मुझे टिफ़िन्स में पैक करना होता है तो मुझको जो है ग्रेवी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, इसलिए मैं जो है एक एक किलो इसमें एक किलो प्याज और एक किलो दही डाल रही हूँ। तो आप लोग भी जब भी कोरमा बनाएं तो ये रेशियो हमेशा समझिए कि प्याज और दही का जो है वो सेम ही मेजरमेंट रहेगा। और अब दही डालने के बाद जो है अब मैं इसको खूब अच्छे से चलाऊंगी, और ताकि चिकन क्या है कि हम ये मसाले डालते डालते ये भुनने लगता है, तो बहुत अच्छे से हम इसको जो है दही डालकर अब जो है पकाएंगे इसको। तो अब ये दही के साथ जो है अब ये बनने लगा है और अब देखें आप इसको, ये काफ़ी खूबसूरत शक्ल इसकी निकल के आई है। अच्छा, मैं बता दूं, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये भगोना कैसे चेंज हो गया। असल में मैं जिसमें पहले बना रही थी ना वो मुझको बहुत ही छोटा पड़ रहा था, तो मुझे लगा कि मैं सही से इसमें चला नहीं पा रही हूँ, इस वजह से मैंने जो है इसको बड़े भगोने में ट्रांसफ़र कर लिया था। और मैं इसके अंदर जो है नमक डालना भूल गई थी, तो अब मैं इसमें ढाई टेबल स्पून नमक डाल रही हूँ, क्योंकि थ्री के जी है तो ढाई ठीक है, थ्री टेबल स्पून डालूँगी तो ज़्यादा हो जाएगा। तो मैंने ढाई टेबल स्पून इसमें नमक डाल दिया है और अब मैं इसको चला दूँगी अच्छे से। और उसके बाद अब ये ऑलमोस्ट डन है, तो अब मैं इसके अंदर जो मैंने गोल्डन अनियंस करी थी तो उसका मैंने पेस्ट बना लिया है मिक्सी में। तो अब मैं जो है इस सिचुएशन पे इसमें जो है ये सारा पेस्ट डाल दूंगी इसमें अनियन का, जो हमने वन के जी का पेस्ट बनाया हुआ था, अब मैं इसके अंदर डालकर इसको मिला दूंगी। और देखिए अनियन पेस्ट इसमें मिलते ही इसका जो है रंगत भी चेंज हो जाती है और इसकी ग्रेवी देखें आप कितनी थिक हो जाती है, बड़ी रिच सी ग्रेवी इसकी लगने लगती है। और बस इसको थोड़ा सा हम लोग चलाएंगे और बस मैं इसको अब चलाने के बाद क्या करूँगी कि अच्छे से हो गया है तो अब मैं इसको ढक दूँगी। ढकने के बाद इसको मैं फाइव मिनट्स जो है बस वो पकाऊंगी। फाइव मिनट्स के बाद जो है मैं इसको अब खोल के देख रही हूँ, तो अब इसके अंदर मैंने थोड़ा सा गरम मसाला पिसा हुआ डाला है। अच्छा, मैं गरम मसाला जो है वो ख़ुद घर में ही पीसती हूँ। अब ये कोरमा बिल्कुल तैयार है और अब आप लोगों से इजाज़त चाहती हूँ। दुआओं की दरख्वास्त है, दिल से दुआ कीजिएगा मेरे लिए प्लीज़। और अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। खुदा हाफिज़।